नमस्कार, सबसे पहले हम बात करेंगे प्राणायाम की, Sheetali pranayam की। Sheetali pranayam को कैसे किया जाए और Sheetali pranayam का करने का तरीका क्या है। सबसे पहले हम जीवा को कोई की चोंच की भांति बना लेते हैं और उसके बाद हम श्वास को भरते हैं। श्वास को भरने के बाद धीरे धीरे प्रश्वास करना चाहिए और धीरे धीरे प्रश्वास करें और कोई की चोंच की तरह जीवा को बनाकर सांस को पुनः भरें। इसी तरीके से हम इसको दो मिनट करेंगे। अब कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। जीवा को पहले कोई की चोंच की भांति बनाइए, गहरी सांस को भरा और धीरे धीरे उसको बाहर छोड़ा नोस्ट्रल के रास्ते। एक बार फिर सांस को भरा, धीरे, एक बार फिर सांस को भरा, नोस्ट्रल के रास्ते धीरे धीरे छोड़ा। इसको दो मिनट हमें करना चाहिए। यह विशेष लाभकारी जिनको अम्ल पित्त हो जाता है, जिनको शरीर में एसिडिटी बढ़ जाती है, एसिड बढ़ता है, उनके लिए ये विशेष लाभकारी है प्राणायाम। इस प्राणायाम को करने से हमें जिनको एसिडिटी की समस्या रहती है, जिनको भूख नहीं लगती, वात बढ़ती है, बेचैनी रहती है, तो उनके लिए विशेष लाभकारी है प्राणायाम। धन्यवाद।